हेलो फ्रेंड्स, मैं Rachna Amarnath Happy Literature channel में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज की वीडियो में हम Discuss करेंगे Language of Paradox. ये एक essay है जिसे लिखा है Cleanth Brooks ने। तो फ्रेंड्स, इस टॉपिक को मैं बहुत ही सिंपल तरीके से नोट्स के हेल्प से आपको समझाने की कोशिश करूंगी ताकि इसके बाद आपको कुछ और रिफर करने की जरूरत ना पड़े। So before I start with the main content, first let me clear you the meaning of paradox. What is paradox? इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एक स्टेटमेंट है, all I know is that I know nothing. मुझे जो सब पता है वो ये है कि मुझे कुछ नहीं पता है। अब इस स्टेटमेंट कितना कंफ्यूजिंग है, इसका क्या मतलब हो सकता है? अगर मुझे कुछ नहीं पता है तो मुझे ये कैसे पता है कि मुझे कुछ नहीं पता है? Okay, if I know nothing so even I can not know that I know nothing. Then next quote is I must be cruel only to be kind. अब ये कोट जो है हेमलेट से लिया गया है, जहां पर हेमलेट अपने मदर से ये स्टेटमेंट बोलता है I must be cruel only to be kind. अब ये कोट भी अपने में ही कॉन्ट्राडिक्टरी है, या तो कोई क्रूअल हो सकता है या तो फिर काइंड हो सकता है, दोनों कैसे एक साथ हो सकता है? तो हेमलेट ने अपने कोट को जस्टिफाई करते हुए कहा कि वो क्रूअल इसलिए है क्योंकि वो मर्डर कर रहा है जो कि मॉरली सही नहीं है, लेकिन वो काइंड इसलिए हो रहा है क्योंकि जो मर्डर कर रहा है वो एक अच्छे काम के लिए कर रहा है, वो अपने फादर का रिवेंज लेने के लिए कर रहा है और साथ ही साथ अपने मदर को उसके अंकल क्लॉडियस के चंगुल से निकालने के लिए कर रहा है। इसलिए उसने स्टेटमेंट दिया कि I must be cruel to be kind, मुझे अच्छा काम करने के लिए, अच्छा बनने के लिए क्रूअल बनना पड़ेगा, गलत काम करना पड़ेगा। फिर एक और एग्जाम्पल है जो कि बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट का, everything I say is a lie. हर चीज जो मैं कहती हूँ वो झूठ है। तो हो सकता है जो ये स्टेटमेंट है वो भी झूठ है। अगर ये स्टेटमेंट झूठ है तो मतलब मैं जो कहती हूँ वो सब कुछ सच होता है। तो फ्रेंड्स, ये एक ऐसा पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट है जिसे हम कभी सॉल्व नहीं कर सकते, इट इज अनसॉल्वेबल। तो तीनों ही एग्जाम्पल को देख के ये समझ में आता है जो Language of Paradox है वो है self contradictory. Self contradictory means expressing one thing that is opposite of another thing, या फिर दो चीज कहना जो एक साथ दोनों कभी करेक्ट नहीं हो सकता। और दूसरा फीचर्स हम इसमें देख सकते हैं सॉफिस्ट्री का। Sophistry means use of clever but false argument, मतलब ट्रिकी आर्ग्यूमेंट हो, स्मार्ट आर्ग्यूमेंट हो, लेकिन वो एक्चुअली में फॉल्स होता है, लेकिन फिर भी हम उसको इस तरीके से बोलते हैं कि वो सच लगे। और इसके साथ Language of Paradox ह्यूमरस भी हो सकता है, इंटेलेक्चुअल भी होता है। इंटेलेक्चुअल इन द सेंस कि ऐसे लैंग्वेज बनाने के लिए हमें दिमाग की जरूरत होती है, सोचने की जरूरत होती है, ऐसे अपने आप नहीं निकल पाता ऐसे लैंग्वेज। और साथ ही साथ ये रैशनल होता है, रीजनिंग होता है इसके अंदर। So the term paradox means a situation और statement that seems impossible or is difficult to understand because it contains two opposite facts or characteristics. तो अब तक हमने देखा कि जो पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट होता है वो कंफ्यूजिंग होता है, थोड़ा सा इनडायरेक्टली होता है, लेकिन ब्रुक्स कहते हैं कि जरूरी नहीं है कि जो पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट हो, पैराडॉक्सिकल लैंग्वेज हो, वो इनडायरेक्ट ही हो या फिर कंफ्यूजिंग ही हो।
इनफैक्ट जो सिंपल लैंग्वेज होता है, जो डायरेक्ट लैंग्वेज होता है, उसमें भी पैराडॉक्सिकल लैंग्वेज को हम एनालाइज कर सकते हैं। वो पूरे रीडर के ऊपर रहता है कि उसको वो किस तरीके से पढ़ रहा है। कभी भी कोई भी चीज़ को हमको डिफरेंट एंगल से पढ़ना चाहिए, तब हमें उसके बारे में और समझ में आएगा, ऐसा ब्रुक्स कहते हैं। अब आप इस स्लाइड से आप अपना नोट्स बना सकते हैं। तो Language of Paradox से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है। तो इंट्रोडक्शन में आपको ब्रुक्स के बारे में बताना है, उनके कुछ फेमस वर्क के बारे में बताना है, फिर उनके थॉट्स के बारे में बताना है कि कैसे वो क्या सोचते हैं, किस उनका राइटिंग स्टाइल कैसा था, ये सारी चीजें इंट्रोडक्शन में आपको Discuss करना है। So Brooks was an American literary critic as well as professor. He is best known for his contribution to New Criticism in the mid twentieth century. His some best known works are The Well Wrought Urn, Studies in the Structure of Poetry, Modern Poetry and the Tradition. तो फ्रेंड्स, जो ये इनका वर्क है द वेल रोट अर्न, इसका ये चैप्टर है the language of paradox. He argued for the centrality of ambiguity and paradox as a way of understanding poetry. एक poetry को समझने के लिए इन्होंने किस पर फोकस किया है? Ambiguity पर और paradox पे। Ambiguity क्या होता है? Something that can be understood in more than one way, एक से ज्यादा तरीके से किसी भी चीज को समझना। तो इन्होंने यही कहा है कि poetry को जैसा है वैसे मत समझो, इनफैक्ट उसको दूसरे एंगल से समझने की कोशिश करो। इस चीज पर इन्होंने ज्यादा फोकस किया है। इनफैक्ट ये जो essay है Language of Paradox, इसी चीज को हाईलाइट करता है। Then with his writing Brooks help to formulate formalist criticism, emphasizing the interior life of poem and codifying the principle of close reading. So again, in most of his work, he focused on the formalist criticism. Formalist critics क्या चाहते थे कि किसी भी लिटरेरी वर्क को उसके टेक्स्ट के बेसिस पे एनालाइज करना चाहिए, ना कि बाहर के जो इन्फ्लुएंस होते हैं। बाहर का क्या इन्फ्लुएंस है, ऑथर का background, historical background, social background, ये सारी चीज़ों के बारे में ना सोच के सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट के बारे में सोचना है, ऑथर ने किस इंटेंशन से लिखा है वो सब हमें नहीं सोचना है। तो ये जो न्यू क्रिटिक्स थे ये सब क्लोज रीडिंग पर फोकस करते थे। तो ब्रुक्स के कई सारे वर्ड्स क्लोज रीडिंग के प्रिंसिपल को कोडिफाई किए, मतलब उसे अरेंज किए हैं प्रॉपरली, और साथ ही साथ इन पोएम के जो इंटीरियर लाइफ है उसको एनालाइज करने की कोशिश की गई है। तो ये इंट्रोडक्शन स्किप मत करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनफैक्ट टॉपिक से पूरा रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको अब तक का वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे और भी वीडियोस आने वाले हैं जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। Okay, now let's see what Brooks has stated in his essay, The Language of Paradox. तो ब्रुक्स ने अपने essay में paradox को इंपॉर्टेंस दिया है किसी भी poetry को समझने के लिए या फिर उसे इंटरप्रेट करने के लिए। तो ब्रुक्स बोलते हैं कि paradox का एक क्रूशियल रोल होता है किसी भी poetry में। In fact it is very appropriate and inevitable. Inevitable means can not be ignored. तो paradox खाली एक लिटरेरी डिवाइस नहीं है, बल्कि ये एक लैंग्वेज है। It is a language of poetry. Thus he states that language of poetry is the language of paradox. और वो कहते हैं कि एक पोएट को paradox को यूज करना चाहिए, क्योंकि अगर एक पोएट paradox को यूज करता है तो वो अपने थॉट्स को, अपने इमोशंस को, अपने फीलिंग्स को एक बेहतर तरीके से रख सकता है। पोएम में जो पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट होता है, आइडियाज होते हैं, वही तो उसकी खासियत होती है, नहीं तो वो एक साइंटिफिक लैंग्वेज लगेगा जो कि एकदम डायरेक्ट होता है। So in this essay he has shown how the poet conveys his thought and ideas by using a literary device like paradox without employing a direct statement in poetry. अगर poetry में सीधी सीधी बात लिखा जाए तो poetry का कोई मतलब ही नहीं होगा, तो वो poetry नहीं कहलाएगा। So in short, Brooks has said that paradox is crucial element in poetry. Then Brooks has also emphasized that how the language of poetry is different from the language of science. Science के लैंग्वेज से poetry का जो लैंग्वेज वो कैसे डिफरेंट होता है। वो बोलते हैं जो पैराडॉक्सिकल लैंग्वेज है वो ट्रू नेचर है एक पोएट का, वो अपने आप बाहर आता है जब वो पोएम लिखता है। Then he states that scientific language is different from poetic language because poet constructs his language as he goes and define his own rules. Poet अपना खुद रूल्स बनाता है अपने लैंग्वेज का, and poet has control over his language. He has exhibited that the connotative meaning is achieved by the poet by using a paradox. Connotative मतलब एक सजेस्टिव मीनिंग, एक इंडिकेटिव मीनिंग अचीव होता है जब पोएट paradox को यूज करता है। फिर वो रीडर के जनरल थॉट्स के बारे में बात करते हैं, एक प्रेजुडिस के बारे में बात करते हैं, मतलब एक फिक्स्ड ओपिनियन रीडर का जो होता है उसके बारे में बोले हैं कि हमको लगता है जो ये जो Language of Paradox है वो बहुत ही ज्यादा इंटेलेक्चुअल होता है, रैशनल होता है, उसमें रीजनिंग रहता है, मतलब बहुत ही अननेचुरल लैंग्वेज, उसके लिए हमको सोचना पड़ता है। और जो पोएम का लैंग्वेज होता है वो लैंग्वेज ऑफ सोल माना जाता है, जो अंदर से लैंग्वेज निकलता है, दिल से जो लैंग्वेज निकलता है वो होता है। तो फिर paradox को हम poetry में यूज नहीं कर सकते, ऐसा एक रीडर, एक आम रीडर जो है वो सोचता है। तो जो एक फिक्स थॉट चलते आ रहा है that language of paradox can not be language of poetry, क्योंकि जो Language of poetry होता है वो लैंग्वेज ऑफ सोल होता है, और Language of Paradox बहुत ही प्रैक्टिकल लैंग्वेज है, मतलब उसके लिए हमें सोचना पड़ता है ऐसा लैंग्वेज लिखने के लिए। तो यही पॉइंट को ब्रुक्स ने यहाँ पे प्रूव किया है कि Language of Paradox जो है वही Language of poetry है। In fact it is most appropriate, most ideal device in poetry which can be used by poet to convey his inner thought. अपने अंदर की थॉट्स को, अपने फीलिंग्स को, अपने इमोशंस को कन्वे करने के लिए ही यूज कर सकता है पोएट। और जो साइंस में लैंग्वेज होता है वो रिफाइंड लैंग्वेज होता है, क्लियर लैंग्वेज होता है, and it is free from paradoxical statement. फिर वो अपने पॉइंट्स को प्रूव करने के लिए विलियम वर्ड्सवर्थ के एक पोएम का एग्जाम्पल देते हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ अपने सिंप्लिसिटी के लिए जाने जाते हैं, एक सिंपल लैंग्वेज के लिए जाने जाते हैं, डायरेक्ट लैंग्वेज के लिए जाने जाते हैं। तो बोले कि ऐसा पोएट भी पैराडॉक्सिकल स्टेटमेंट यूज किया है अपने पोएम में, तो उसको उन्होंने प्रूव किया है। The poem begins with the line, it is a beauteous evening, calm and free, The holy time is quiet as a nun, breathless with adoration. तो अगर आप इस पूरे पोएम को पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जो एकदम ही डायरेक्ट मैसेज आ रहा है इस पोएम से, लेकिन इसमें एक से ज्यादा मीनिंग है इस पोएम में। इस पोएम का जो स्पीकर है वो एक लड़की के साथ चलता है और उसे नोटिस करता है और अपने आप को कंपेयर करता है कि उसके अंदर फीलिंग ऑफ वर्शिप जो है वो पूरी तरीके से भरा हुआ है, क्योंकि शाम का समय होता है, एकदम नेचुरल ब्यूटी जो है आसपास दिखाई देती है और शाम के वक्त लोग पूजा करते हैं, वर्शिप करते हैं, तो उस वक्त वो सिर्फ भगवान को याद करता रहता है। और जो लड़की है वो बहुत ही इनोसेंट रहती है, अपने में ही खुश रहती है, अपने में ही रहती है। तो पोएट को ये लगता है कि उसके अंदर, मतलब उसके खुद के अंदर वर्शिप भरा हुआ है, लेकिन उस लड़की के अंदर नहीं है वो चीज़। लेकिन पूरा पोएम अच्छे से रीड करने के बाद, उसको एनालाइज करने के बाद एंड में ये पता चलता है कि जो लड़की है वो ज़्यादा रिलीजियस है, पोएट से ज़्यादा रिलीजियस है, वो अनकॉन्शियसली वर्शिप कर रही है। पोएट तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइम पे वर्शिप करता है, लेकिन वो पूरे टाइम वो कंटिन्यूअसली वर्शिप में है। वो कैसे है? उसका जो इनोसेंस है वही उसका अनकॉन्शियस सिंपैथी है, मतलब अनकॉन्शियस वर्शिप है। Then Brooks talks about another example of Wordsworth poem that is composed upon Westminster Bridge. तो ब्रुक्स यहाँ पे बोलते हैं इस पोएम का जो लिटरेरी सिग्निफिकेंस है, जो ब्यूटी है, जो रिचनेस है, उसके पैराडॉक्सिकल सिचुएशन के वजह से, ना कि जो पोएट ने इमेजेस को यूज किया है, इमोशंस को यूज किया है, उसके वजह से नहीं है। And because of these paradoxical situation this poem convey a wide variety of thoughts to the reader. So poem begins with never did sun more beautiful steep in his first splendour valley, rock और hill, and concludes with Dear God, the very houses seem asleep and all that mighty heart is lying still. इस पोएम में वर्ड्सवर्थ ने लंदन को नेचर से कंपेयर किया है, उसे नेचुरल ब्यूटी प्रूफ किया है। लेकिन जनरली देखा जाए तो लंदन क्या, इनफैक्ट कोई भी शहर को हम नेचुरल ब्यूटी नहीं कह सकते, क्योंकि वो कम्प्लीटली मैन मेड होता है, उसमें मशीन्स होते हैं, बिल्डिंग्स होते हैं, रोड्स होते हैं, तो हम उसे नेचुरल चीज़ों से कंपेयर नहीं कर सकते। हमारे दिमाग में सबसे ज़्यादा नेचुरल ब्यूटी कहाँ रहता है? पहाड़ों में रहता है, फॉरेस्ट में है, तो हम उस चीज़ को हम नेचुरल ब्यूटी कहेंगे। लेकिन वर्ड्सवर्थ ने लंदन को इस तरीके से प्रेजेंट किया है कि वो एकदम नेचुरल सराउंडिंग जैसे लगने लगता है। वो कहते हैं कि London is created by man and man is the part of nature, Thus London is too the part of nature. आप इस पूरे पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। फिर एंड में ब्रुक्स जो है जॉन डन का एक पोएम रीड करते हैं जो कि है कैननाइजेशन, और अपने एसे को कंक्लूड करते हैं। तो आप लोग में से कई लोग ने पढ़ा होगा कैननाइजेशन को। तो कैननाइजेशन का मतलब ये है कि कैथोलिक कल्चर में जब कोई मरता है तो उसके मरने के बाद उसे सेंट डिक्लेयर किया जाता है। सेंट का रिलेशन किससे हो सकता है? प्योरिटी से होता है, रिलीजियस से होता है। और ये जो पोयम है वो लव पोयम है, और लव किसे इंडिकेट करता है? पैशन को इंडिकेट करता है, सेक्सुअलिटी को इंडिकेट करता है। तो अब यहाँ पे भी एक पैराडॉक्सिकल सिचुएशन है। तो यहाँ पे स्पीकर ने अपने फिजिकल लव को सेंटली लव से कंपेयर कर दिया है। तो ये किस एंगल से सही हो सकता है? क्योंकि जो लवर है ये दोनों ही पूरा जो मटेरियल वर्ल्ड है उसको रिजेक्ट कर दिए हैं और सिर्फ एक दूसरे में खो गए हैं, सिर्फ एक दूसरे में ही अपनी दुनिया देखते हैं। तो ऐसे कैंडिडेट्स एक्चुअली में अप्रोप्रिएट है कैननाइजेशन के लिए। Now let's see the conclusion. Brooks believes that the very structure of poetry is paradox and ignores the other subtleties of imagination and power that poet brings to their poems. Subtleties मतलब बारीकियां जो होता है। Also by defining poetry as uniquely having a structure of paradox, Brooks ignored the power of paradox in everyday conversation and discourse, including scientific discourse, which Brooks claimed was opposed to poetry. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया हो और आपके लिए वीडियो हेल्पफुल हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, मुझे फीडबैक दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ अपने एजुकेशन ग्रुप में इसे शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। बाय।